नमस्कार दोस्तों, आप सभी का lawsikho के news in flash में। तो चलिए आज के समाचार देखते हैं। आज का जो पहला समाचार है केवी संपत कुमार के बारे में। कौन है केवी संपत कुमार, वो हम जानेंगे। तो भारत में, भारत क्या विश्व में केवल एक ही संस्कृत डेली आता है, मतलब एक ही समाचार पत्र है संस्कृत का जो डेली आता है, दैनिक समाचार पत्र आता है, ये है सुधर्म। सुधर्म का जो फाउंडेशन है, सुधर्म जो समाचार पत्र है, ये 14 जुलाई 1970 में शुरू हुआ था। पिछले ही वर्ष इसने अपने 50 वर्ष पूर्ण करे हैं। तो इनके जो मैनेजिंग एडिटर थे, इस समाचार पत्र के जो मैनेजिंग एडिटर थे वो थे केवी संपत कुमार, जिनका निधन हो चुका है। तो ये ओनली संस्कृत डेली था, मतलब दैनिक समाचार पत्र सिर्फ एक ही संस्कृत दैनिक समाचार पत्र था पूरे विश्व में, जो कि प्रिंट और पब्लिश होता था मैसूरू में। इसकी के साथ में संपत कुमार और उनकी जो वाइफ है उनको ऑलरेडी इस काम के लिए, संस्कृत भाषा को यहाँ पर जीवित रखने के लिए पद्मश्री अवार्ड पिछले ही वर्ष मिला है। चलिए दूसरी खबर जो है ये नेशनल डॉक्टर डे, डे के बारे में है। नेशनल डॉक्टर डे मतलब भारत में ही मनाया जाता है ये, तो किसकी याद में किस लिए बना जा, बनाया जाता है वो जानेंगे। नेशनल डॉक्टर डे जैसे आज के दिन 1 जुलाई के दिन मनाया जाता है। जो वेस्ट बंगाल के सेकंड चीफ मिनिस्टर थे डॉक्टर बिधन चंद्र रॉय, उनकी याद में ये बनाया जाता है। तो यहाँ पर year to year birth and death anniversary, अब यहाँ पर एक चीज़ दिलचस्प है कि इनकी बर्थ और डेथ एनिवर्सरी जो है वो एक ही दिन हुई थी। तो ये बहुत ही रिनाउंड फिजिशियन थे, बहुत ही फेमस डॉक्टर थे, इसीलिए इनकी याद में इस दिन को डॉक्टर्स डे के दिन के रूप में मनाया जाता है। 1991 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसे डॉक्टर्स डे के रूप में इस्टेब्लिश किया। तो बीसी रॉय का बहुत कंट्रीब्यूशन है मेडिकल फील्ड में, खासकर establishment of medical council of India और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन में। तो इनके इस इंपॉर्टेंट रोल को, इनके इस कंट्रीब्यूशन को देखते हुए इस दिन हम डॉक्टर्स डे बनाते हैं। अगली खबर जो है ये अटल इनोवेशन मिशन के बारे में है। अटल इनोवेशन मिशन शॉर्ट में हम इसे ए I am भी कहते हैं। तो हाल ही में इन्होंने एक यहाँ पर फिनटेक कोहर्ट ऑर्गेनाइज करा था। तो ये ए I am I leap का इनिशिएटिव था, जहाँ पे स्टार्टअप्स के लिए ये इनिशिएटिव, ये कोहर्ट किया गया था। तो यहाँ पे ए I am के साथ में पार्टनरशिप करी थी स्टार्टअप रेसिव और वीसा ने।
A I M I L E L E P, जिसे हम आई लीप, जिसका फुल फॉर्म है innovative leadership for entrepreneurial agility and profitability initiative. तो इन दोनों यहाँ पर स्टार्टअप्स ने ऑर्गेनाइज करने में मदद करी है ए I am की। मेन उद्देश्य क्या है ए I am का वो जान लेते हैं। तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स को इनवाइट करना, उनको फंक्शन करने में मदद करना, उनको आगे बढ़ने में मदद करना, वहाँ पे कॉरपोरेट लीडरशिप जो है वो तैयार करना, साथ ही साथ innovation team for enabling market access industry partnership, साथ ही साथ मार्केट एक्सेस के लिए एक इनोवेशन टीम तैयार करना और इंडस्ट्रियल पार्टनरशिप को भी बढ़ावा देना। तो ये इसके कुछ बड़े-बड़े उद्देश्य हैं। चलिए अगली खबर जो है ये है भारत नेट के बारे में। यहाँ पे गलती से सिटी भारत नेट टाइप हुआ है, लेकिन ये भारत नेट है। तो भारत नेट का जो इम्प्लीमेंटेशन है, पहले ये पूर्णतः पब्लिक मॉडल पे हो रहा था, लेकिन अब सरकार का एक बड़ा कदम उठाया सरकार ने और इसे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल में कन्वर्ट करने का सोचा है 16 अलग-अलग राज्यों के लिए, जहां पर ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी सरकार बढ़ाएगी। तो यूनियन कैबिनेट ने ये हाल ही में अपनी भारत नेट की जो स्ट्रेटजी है उसमें बदलाव किया है और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के माध्यम से 16 जो राज्य है देश के वहां पर ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी पहुंचाने की बात की गई है। तो भारत नेट जो है इसके द्वारा प्रत्येक ग्राम पंचायत तक हर state में यहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर पहुंचाया जाएगा। तो इन राज्यों में केरल, कर्नाटक, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश है। तो ये भारत, ये एक बहुत ही यहाँ पर एक एम्बिशियस प्रोजेक्ट था जो 2011 से चला आ रहा है। तो अभी एस्टिमेट किया गया है कि 3.61 लाख जो अलग-अलग गांव है, ग्राम पंचायत है, वो इसमें कवर की जाएंगी। तो भारत नेट प्रोजेक्ट जो है ये अपने आप में largest rural broadband connectivity programme है ऑप्टिकल फाइबर का इस्तेमाल करके। इसका जो इम्प्लीमेंटेशन है ये Bharat broadband network limited BBNL कर रही है। तो ये एक स्पेशल व्हीकल है जो कि टेलीकॉम मिनिस्टर के मिनिस्ट्री के अंतर्गत तैयार किया गया है। अगली जो खबर है ये है डायना अवार्ड के बारे में। तो इस वर्ष डायना अवार्ड जो है ये 18 वर्षीय सोनीपत के जयंत हुड्डा को मिला है। ये अवार्ड जो है ये प्रिंसेस डायना जो वेल्स की थी उनकी याद में दिया जाता है। हाईएस्ट एकोलेड है ये, जो कि सोशल और ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट्स के लिए, मतलब सामाजिक और जो यहाँ पर सोशल वर्क होता है, सामाजिक कार्य होता है, उस लिए और मानवीय कार्यों के लिए ये दिया जाता है। तो award recipient was congratulated by, मतलब जो अवार्ड रिसिपेंट है जयंत हुड्डा, इनको प्रिंस हैरी के द्वारा यहाँ पर बधाई दी गई है इसी की। तो ये जो अवार्ड है, प्रेस्टिजियस अवार्ड है, ये लोगों के जीवन में परिवर्तन लाने के लिए किया जाता है और यहाँ पर 9 से 25 वर्ष की जो आयु के बीच के जो युवा और बच्चे रहते हैं उनको सोशल एक्शन के लिए और ह्यूमैनिटेरियन वर्क के लिए दिया जाता है। 1999 में इसकी शुरुआत हुई थी जब इसे चेयर किया था गॉर्डन ब्राउन के द्वारा। तो चलिए आज का जो हमारा समाचार है, समाचार news in flash है, वो यही समाप्त होता है। मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Stay tuned to LawSikho.